आप सभी प्रिये दर्शकों का स्वागत है। आप के लिए क्या है एक बढ़िया खबर Future Group के रिबारे में और साथ-साथ में एक bad news भी है। Reliance की deal क्या होगी? क्या यहां पर further delay होगा? इसका visualization करेंगे और साथ-साथ में अब banks क्या कर रहे हैं आगे आने वाले दो दिनों में इस वीडियो में व्यक्या की जाएगी। तो सबसे पहले अच्छी फ़बर की बात करते हैं Banks are meeting for next two days to decide the future of future growth. यहां पर सारे banks ने ज़्यादतर NPA declare कर दिया है, किसी ने provision 40% तक कर रखा है, किसी ने provision थोड़ी confirm नहीं हो पा रही है meeting होगी, दो दिन के लिए future group के साथ में उनका revival plan दिखा जाएगा Bank of India इसमें interested हो भी सकता है शायद नहीं भी तो दोनों तरफ से वो अभी अपने आपको safe रखना चाह रहा है State Bank of India is definitely in favor for six months extension जैसा कि सूथरों ने यहाँ पर बताया गया है अब delay versus haircut दो option है यहाँ पर banks के पास में या तो delay कीज़े 6 महीने के लिए loan को अगर delay करते हैं तो उनका haircut बच जाएगा अगर delay नहीं करते हैं तो उनको haircut अभी लेना पड़ेगा अपना और यहाँ पर NCLT के थुरू जाना पड़ेगा lenders believe करते हैं कि यहाँ पर आगे आने वाले दो दिनों के अंदर they will decide the next course of action और of course with the legal people discussing the matter उनके accordingly यहाँ पर अगर reliance की deal हो जाती है that is the best option for them this is print media news जैसे हम आपको बताने हैं we are holding payment जो bad news है इनका NCD का payment follow गया है what next आईए चल कर देखते हैं future group के बारे में हमारा क्या view बन रहा है high court के approach किया गया है NCLT के approval के लिए इसकी तारिख शायद 23-24 के आसपास इसकी सुन्वाई होगी we will resume voting information और हमें कई दर्शकों ने पूछाए कि सब voting कैसे की जाए शायद लोंने पिछली बार voting नहीं की थी तो हम उनके लिए dedicated video बनाएंगे जैसे ही इसका time आएगा तो हम आपको detail video बनाकर बता देंगे Q3 revenue में अच्छी बात समझ में ये आई है कि revenue इनका बढ़ रहा है और revenue का quantum जो है 2800 उनकी current market cap से जादा है 2490 की market cap है तो यहाँ पर इनका ये हमारे हिसाब से एक अच्छा buying option है We are buying every dip जैसा हमने आपको continuously पिछले चार दिनों से बता रहे है दो दिन में हमने नहीं खरीदा है पिछले एक हफते में हमने काफी quantity खरीदी है This is a value buy और चार गुना तक return मिल सकता है इस stock में अब देखे लेंडर्स का view है The deal with Reliance Industries is the best option for recovering the due उन्हें भी मालूम है कि अगर यहाँ पर bidding गई तो bidding में कोई जादा option नहीं आएंगे इनके पास में इसलिए they want to be buy-end बट उनका चिंता जो है वो delay की वज़े से है क्योंकि यहाँ पर काफी legal opinion pending है इनके लिए तो यह दोनों तरह से अपना देखना चारे है कि कि किसी तरह से अगर Reliance इसको deal को approval हो जाता है तो वो उनके लिए सबसे best option है कोई haircut नहीं Reliance एक stable group है जिसके ओपर वो loan आराम से वरोसा कर सकते हैं तो यहाँ पर NCD का बैड खबर आपको बदाए दी bad news future consumer जो future group का company है वो उसने payment of interest and principal due जो non-convertible bond का है वो as an emerging market deferred कर दिया है यहाँ पर 5.49 करोड के reference में तो यह पहले 21 करोड के आसपास था जो यहाँ पर अब principal covered deferred installment of 9.4 करोड और installment of 11 करोड the company said to the exchange filing तो यह official news है future consumer की जिसमें उन्होंने यहाँ पर delay किया है अपना payment what do we recommend now हमारी recommendation इसको सीधे सीधे buy करने की है अगर आपका average 70 के उपर है तो average को थोड़ा कम कीजिए बशरते 5% से ज़्यादा आपने निवेश नहीं किया है किसी भी stock में 5% से ज़्याद निवेश मत कीजिए और अगर stock का buying level या selling level जानना है तो हमें mail drop कर सकते हैं या फिर आप हमारे paid member ले सकते हैं आपको सारी detail मिल जाएगे प्लीज कंसल्ट और financial advisor before investing and trading और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ही तो सब्सक्राइब बटन अपना समय देने के लिए धनवाद ट्रेनिंग के लिए mail drop करें जाहिंजा भारत बाई गाईज